हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान के YouTube channel Sam Edu Hub में। तो दोस्तों, जो विद्यार्थी दो हज़ार उन्नीस के अंदर फेल हो गए हैं, चाहे एक सब्जेक्ट में हुए हैं, चाहे दो में हुए हैं, या तीन में, या चार में, या पाँच में, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप अपनी टेंशन मुझे दे सकते हो, क्योंकि मैं आपकी टेंशन को संवारने के लिए इस ऐसी ही एक वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ, जिसके अंदर बहुत बड़ी घोषणा की गई है इस सरकार के द्वारा। इसके अंदर जो आपका पैटर्न है, आप दो या तीन या चार एग्जाम के अंदर फेल हैं तो उसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं और सिर्फ पैंतालीस दिन के अंदर पास हो सकते हैं, आपका एक साल भी ख़राब नहीं होगा दोस्तों। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ सारी की सारी बातें करने वाला हूँ, आपको बताएंगे कि कैसे अप्लाई करना है और कौन से बोर्ड से और कितने दिन बाद रिजल्ट होगा और क्या फीस रहेगी। तो पूरी डिटेल देखने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से लेके अंत तक बने रहें हमारे साथ। और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करें। तो चलिए हम चलते हैं दोस्तों ब्राउज़र की तरफ, आपको दिखा देते हैं। जैसे हमने यहाँ पे एक टैब खोल रखी है और यहाँ पे हमने खोला गूगल। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे इसके अंदर गूगल के अंदर nios और इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी, जैसा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं nios. तो इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका मेन पेज खुल जाएगा, यानी कि होम पेज खुल जाएगा दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है, आपकी ऑफिशियल वेबसाइट बिल्कुल ओपन हो चुकी है, आप देख सकते हैं। ये राष्ट्र National Institute of Open Schooling यानी इनकी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंटिन्यू चलते रहें दोस्तों। उससे पहले मैं आपको एक और न्यूज़ देना चाहता हूं। अगर आपको किसी भी तरह की डाउट लगे, कोई भी प्रॉब्लम लगे कि ये इन्फॉर्मेशन रॉन्ग है या कुछ भी है, तो आपका टोल टोल फ्री नंबर दे रखा है। आपका कोई भी डाउट्स है तो आप इस नंबर पे कॉल करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा भी अगर आपको इस नंबर पे प्रॉब्लम आ रही है मिलाने के लिए, फिर आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो कॉन्टैक्ट अस। जो भी आपकी ब्रांच रहेगी, अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हो तो आपका चंडीगढ़ बोर्ड रहेगा, इसका जो हेड ऑफिस है। अगर आपका कोई और है तो जैसे दिल्ली बोर्ड रहेगा। आपकी यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस के अंदर आपको पूरी डिटेल मिलेगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न गवाते हुए आपका पेज खुल रहा है, आपने दिखाई दे रहा है। तो देखो दोस्तों, हम नीचे चलते हैं, आपको कैसे और कहाँ अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने से पहले आपसे एक गुजारिश है दोस्तों, जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता और आपके सब्सक्राइब करने से और आपके वीडियो को लाइक करने से हम जो आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं तो वो मेहनत स्वीकार हो जाती है दोस्तों। तो जल्दी से सब्सक्राइब करो दोस्तों रेड बटन को और देखो ये वीडियो। तो आगे देखो दोस्तों, जैसे ही आपको ये कॉलम दिखाई दे रहा है एडमिशन सीनियर सेकेंडरी और सेकेंडरी वाला, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों। तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपका ये पेज ओपन हो जाएगा दोस्तों। इसके ऊपर आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा, मैं थोड़ा सा जूम करके भी दिखा देता हूँ आपको।
आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों एडमिशन, यानी कि एडमिशन की जो ये टैब थी, सॉरी दोस्तों थोड़ा सा पेज दूसरी तरफ चला गया था दोस्तों, हम वापस आते हैं। आपको क्या करना है, अगर आप कहीं भी मिसप्लेस हो जाएं साइट के ऊपर, फिर आपको ये होम बटन दिखाई दे रहा है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप इस होम बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो जहाँ पे आप पहले थे वापस आ जाएंगे। तो इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप नीचे आएंगे यहाँ पे एडमिशन पे, तो आप इस इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पे लिख रखा है दोस्तों एडमिशन। जब आप इसको जूम करके देखोगे तो आपको दिखाई दे रहा है admission for admission for all stream under academic course secondary senior secondary. तो दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक करना है सिंपली। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका पेज ओपन हो जाएगा। तो कुछ सेकंड लगेगी दोस्तों इसमें ओपन होने में। तो दोस्तों बीच में ये ऐड आएगी, आप इस ऐड को अगर बंद करना चाहो तो इस ऐड को बंद कर सकते हो, कंटिन्यू टू होम पे क्लिक करके। तो दोस्तों आपकी ऐड बंद हो गई है। अब देखो यहाँ पे आप पहले पेज के ऊपर पहुँच चुके हो, तो आपको दिखाई दे रहा है स्ट्रीम वन ब्लॉक वन। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर करना है तो यहाँ पे दो ऑप्शन है आपके लिए। पहला ऑप्शन है click here to procedure for filling online application form और सेकंड ऑप्शन है क्लिक here to register. तो आपको क्लिक करना है दोस्तों क्लिक here to register के ऊपर। उसके बाद आपका ये पेज खुल जाएगा। इसके अंदर आपको देखो कितनी कैटेगरी के अंदर आपको सबसे पहले अपनी ये चूज स्टेट और यू टी फिल करना है, फिर आपको बेसिक डिटेल फिल करनी है, फिर ऑप्शनल डिटेल फिल करनी है, फिर सब्जेक्ट भरने हैं दोस्तों, और फिर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और फाइनली आपको रिव्यू रिव्यू करके सबमिट कर देना है। तो इस तरह से आपके टोटल छः स्टेप हैं। उसके बाद आपका फीस वगैरह सारी चीज़ें आप पेमेंट ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में अच्छे से नॉलेज है दोस्तों तो ही आप इस फॉर्म को अप्लाई करें, अदरवाइज़ हम आपको सजेशन करेंगे कि कोई भी जो दुकानदार है जो onlineform का काम करता है तो आप उससे भरवाएं, आप गलती मत करें। अगर आपको नहीं पता है तो हम आपको बता देते हैं थोड़ा सा। आपकी ये साइट ओपन हो गई है। जैसे मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूँ तो मैं इसके अंदर यहाँ पे स्टेट हरियाणा चूज़ करूँगा। तो हरियाणा चूज़ करने के लिए आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं दोस्तों एच ए आर, इससे आपका स्टेट आ जाएगा यहाँ पे हरियाणा। तो दोस्तों यहाँ पे देखो सेलेक्ट स्टेट आपका हो गया है। आइडेंटिफिकेशन टाइप, तो आइडेंटिफिकेशन टाइप के अंदर आपको क्या करना है, इसके अंदर आप क्या यूज़ करने वाले हो, आइडेंटिटी, आधार कार्ड, अगर आपको आधार कार्ड है तो आपके पास Aadhaar card, Aadhaar enrolment number, passport या राशन कार्ड, तो आप ये आईडी कोई भी इनके अंदर आप डाल सकते हो। अगर आपके पास ये नहीं है तो इनमें से <clears throat> आपको कोई भी एक चीज़ नहीं करनी तो आप नीचे देख सकते हैं और भी है, बैंक अकाउंट है, बर्थ सर्टिफिकेट है या फिर अदर वैलिड आइडेंटिटी। तो इसके अलावा आप कोई भी वैलिड आइडेंटिटी लगा सकते हैं। जो भी आप वैलिड आइडेंटिटी, जैसे आप वोटर कार्ड लगाते हैं तो वोटर कार्ड का यहाँ पे उसका नंबर भी लिखना पड़ेगा दोस्तों। तो वोटर कार्ड का जो भी नंबर होगा वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। और सेलेक्ट कोर्स के अंदर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे दोस्तों, एक होगा आपका सेकेंडरी का और एक होगा सीनियर सेकेंडरी का। तो आपको अगर सेकेंडरी के लिए अप्लाई करना है तो सेकेंडरी के ऊपर क्लिक करेंगे, सीनियर सेकेंडरी के ऊपर क्लिक करना चाहें तो सीनियर सेकेंडरी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हमें सीनियर सेकेंडरी के लिए अप्लाई करना है तो आप सीनियर सेकेंडरी के लिए सीनियर सेकेंडरी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद मैं अभी आपको आइडेंटिटी का कोई भी प्रूफ भर के नहीं बताऊंगा दोस्तों, आप ऐसा करके आप ऐसा करके देख सकते हैं, तो आप इसको ऐसे भर सकते हैं। मैंने आपको बता दिया कैसे फॉर्म भरना था। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसी अपकमिंग नोटिफिकेशन पाने के लिए हर रोज़ हम आपके लिए बहुत सारी अच्छी अच्छी खबरें लेके आते हैं, तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।